दोस्तों, बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं कि voter id card में जब उनका स्टेटस चारों स्टेप पूरा हो जाता है, जैसे कि आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने का, उसके बाद बीएलओ अपॉइंटमेंट का, उसके बाद बीएलओ फील्ड वेरिफिकेशन का, उसके बाद आपका एक्सेप्ट हो जाता है। तो एक्सेप्ट होने के बाद आपको क्या करना होता है, कंप्लीट जानकारी आप लोग को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए आप लोग को बताते हैं कंप्लीट जानकारी, आप लोग को लाइव दिखलाते हैं उस और बताते भी हैं उसके बाद आपको क्या करना होगा। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर ले चलते हैं। देखिए यहाँ पे हमने वोटर हेल्प का जो एप्लीकेशन है वो हम यहाँ पे इंस्टॉल कर रखे हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए एक्सप्लोर है नीचे की साइड, यहाँ पे आप लोग देखिए कोने पे यहाँ पे एक्सप्लोर पे हमने क्लिक किया। उसका देखिए यहाँ पे स्टेटस एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर सिंपल सा हम क्लिक करेंगे। उसका देखिए यहाँ पे ये हमने अपना ही voter id card अप्लाई किया था, सिंपल सा हम इस पर क्लिक करेंगे। नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, देखिए बाकी हम आप लोग को एक लाइव दिखलाएंगे कैसे बीएलओ अपॉइंटमेंट करते हैं और कैसे voter id card को जो भी आपका फॉर्म है उसे एक्सेप्ट करते हैं। हम आपको लाइव एक्सेप्ट करके दिखलाएंगे क्योंकि हम खुद वेरीफाई करते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक्सेप्ट, पहले आप लोग देखिए सबमिट कब हुआ था, बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को हुआ था। बीएलओ अपॉइंटमेंट दो दिन बाद हो गया था, यहाँ पे डेट नहीं है। उसका देखिए यहाँ पे फील्ड वेरिफिकेशन जो हुआ है, वेरीफाइड हुआ है वो सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, मतलब हम बीस को अप्लाई किए थे, ये सत्ताईस को फील्ड वेरीफाइड हुआ है ना, तो ये छब्बीस तारीख को बीएलओ अपॉइंटमेंट हुआ था। उसका देखिए एक्सेप्ट कब हुआ है, नौ बारह दो हज़ार इक्कीस को ये एक्सेप्ट हुआ है। तो आप यहाँ पे वेरिएशन, डेट का वेरिएशन देख सकते हैं, बीस तारीख को अप्लाई किया था, यहाँ पे नौ तारीख हो गया, मतलब उन्नीस दिन के करीब, उन्नीस दिन पे जाके ये एक्सेप्ट हुआ है। अभी तक देखिए आज हम वीडियो बना रहे हैं, नौ तारीख का ये है, आज ग्यारह तारीख हो गया, लेकिन अभी तक इपिक नंबर जनरेट नहीं हुआ। देखिए आप लोग पूछेंगे ना कि क्या होता है एक्सेप्ट होने के बाद, आपको कुछ नहीं करना होता, आपको वेट करना होता है। इसके बाद एक इपिक नंबर आपका voter id card नंबर जो होता है वो जनरेट हो जाएगा, यहीं पे शो होने लगेगा। उसके बाद वो इपिक नंबर आपको क्या करना है, डालकर download करना। हम एक वीडियो बनाएंगे जैसे यहाँ पे इपिक नंबर जनरेट होता है, download करके आप लोग को लाइव दिखलाएंगे। अदरवाइज आप किसी भी सीएससी सेंटर से जाके आप voter id card download करके उसका लेमिनेशन वगैरह कराकर रख सकते हैं। तो यही ये एक्सेप्ट होने के बाद यही अगला प्रोसेस होता है, इपिक नंबर जनरेट होगा। तो आप लोगों को कुछ नहीं करना, आप लोगों को थोड़ी दिन तक वेट करना। तो यही आप लोगों को बताना। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों ज़्यादा से शेयर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी रही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब के लिए बाय बाय।